नमस्कार मैं भावना स्वागत करती हूँ आपका आज तक 24 न्यूस में आईए करते हैं खबरों के शुरुआ भाजपा कारेकरताओं ने काफी ढूंडा और खोजबीन की लेकिन नहीं मिलने से भाजपा काली मेला थाने में इतला देकर मुकदमा दायर किया था रीना कबासी पर बीजू जनता दल से 10 लाख रुपए का चेक लेकर प्रार्थी पत्र वापस लेने का इल्जाम लगा था उसके खुद के भाई ने मीडिया के सामने व्यायान दिया था भाजपा ने आरोप लगाया कि उनके जिला परिशद उमीदवार कोरू कोंडा जोन दो के प्रदीप कुमार मातकावी को जबरदस्ती उठा लिया एवं उनके साथ मारपीट तथा पैसे देने की भी प्रलभन दिया है भाजपा राच्य उपसभापती बलभद्र माजवी ने मीडिया के सामने बताया है भाजपा का कहना है कि बीजू जनता दल बीजेडी हार जाने के डर से इस प्रकार भाजपा के उमीदवारों को पैसे की लालच दे रहे हैं अगर पैसे से नहीं मान रहे तो मारपीट कर डरा धमका कर या तो घर बैटने के लिए दबाव डाल रहे हैं भाजपा का कहना है कि वे किसी से डरते नहीं पंचाय चुनाव का अच्छा नतीज़ा भाजपा के पक्ष में ही आएगा क्योंकि लोग जानते हैं मोदी जी के सरकार ओड़ीशा वासियों के लिए कितना काम किया है इसलिए अपकी वारपी भाजपा मालकान गिरी में बहुमत से जीतेगी एवं खुट के जिला परिशत अध्यक्ष भी कठन करेगी भाजपा ने बताया है परिशत अध्यक्ष भाजपा मालकान गिरी जेबेठार पंचायत इलेक्षन दिखलायर है ची बिजेडी वाला हारी जिवारा भाजपार है बहुत प्रकारा सेमाने अन्याय अत्त्याचार कोरुच न्ती अध्यक्ष भाजपा मालकान गिरी जेबेठार पंचायत इलेक्ष भाजपा ने बताया है अध्यक्ष भाजपा मालकान गिरी जेबेठार पंचायत इलेक्ष भाजपा ने बताया है ब्रकारा पंचायत इलेक्ष भाजपा ने बताया है अध्यक्ष भाजपा मालकान गिरी जेबेठार पंचायत इलेक्ष भाजपा ने बताया है ओडिशा मालकान गिरी से ओडिशा हेड़ गोबिंद मंडल के रिपोर्ट आज तक 24 न्यूस के लिए देश दुनिया के तमाम ताजा खबरों के लिए चैनल को लाइक, शेर और सब्सक्राइब जरूर करें